हेलो व्यूअर्स, मेरा नाम Soumitra Devnath है और आप सभी का मैं तहे दिल से स्वागत करता हूं मेरे चैनल Grow your knowledge पे। तो दोस्तों, आज का वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है जो कि है excel के बारे में। मैं आपको आज excel के बारे में कुछ बताऊंगा, उसके टाइप्स, बेनिफिट्स और उसके पावर्स के बारे में। तो दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखिए और अपने नॉलेज को ग्रो कीजिए दोस्तों। तो चलिए वीडियो को शुरू किया जाए। microsoft excel से हम सभी भलीभांति परिचित हैं दोस्तों, लेकिन सवाल ये है कि हम इसके बारे में कितना जानते हैं। लेकिन दोस्तों, हम उतना ही जानते हैं जितना कि हम जानना चाहते हैं। इसलिए आज मैं आपको इसके बारे में कुछ बताऊंगा। microsoft excel माइक्रोसॉफ्ट कंपनी द्वारा बनाया गया एक स्प्रेडशीट बेस्ड एप्लीकेशन है, जिसे हम मैथमेटिकल कैलकुलेशन के साथ साथ अकाउंटिंग के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। यानी इसमें हम फॉर्मूला और कोडिंग के थ्रू हम डेटा को समराइज़ कर सकते हैं। ठीक है, excel माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पैकेज के अंतर्गत ही आता है दोस्तों। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस को सबसे पहले हमें इंट्रोड्यूस कराया गया था फर्स्ट अगस्त नाइनटीन एटी एट को माइक्रोसॉफ्ट के फाउंडर बिल गेट्स के द्वारा। उस समय इसमें सिर्फ तीन ही एप्लीकेशन का इस्तेमाल किया गया था, वर्ड, excel और पावर पॉइंट का। उन्नीस सौ नवासी में इसे मैक ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए सबसे पहले शुरुआत किया गया था। फिर उसके बाद उन्नीस सौ नब्बे में इसे विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए इसके सबसे पहले वर्जन को स्टार्ट किया गया है। और देखते ही देखते इसके बहुत सारे वर्जन्स हमारे सामने आए हैं और आज हम इस पैकेज के अंतर्गत बहुत सारे एप्लीकेशंस को हम देख सकते हैं। लेकिन इसमें से सबसे ज़्यादा जो ये एप्लीकेशन यूज़ हो रहा है वो है microsoft excel. तो इसके बारे में जानना ज़रूरी है दोस्तों। अब आप कहेंगे दोस्तों कि क्या होगा excel सीखकर, क्यों ज़रूरी है? तो इसके लिए भी दोस्तों मैं एक छोटी सी स्टोरी आपके साथ शेयर करना चाहूँगा।
एक मल्टीनेशनल कंपनी है जहाँ पे राम नाम का एक एम्प्लॉय काम करता है। कहने को तो राम है, लेकिन राम की तरह ज्ञानवान नहीं है। तो उसे एक दिन बॉस ने एक टास्क दिया जिसमें उसे कंपनी के टर्नओवर को मंथ वाइज चार्ट बेस पे बनाना था, जिसे बॉस को नेक्स्ट डे मॉर्निंग मीटिंग में प्रेजेंट करना था। और जैसा मैंने बताया कि राम तो सिर्फ नाम का ही राम है, वो इसके प्रिपरेशन में लग तो गया, लेकिन उसे समझ नहीं आ रहा था कि इसे कंप्लीट कैसे करे। देखते ही देखते मिनट घंटे में बदलते जा रहे थे, जिसके साथ ही राम का दिमागी प्रेशर और टेंशन भी बढ़ता जा रहा था कि कैसे इस टास्क को कंप्लीट किया जाए।
Oh, come on.
बस अब तो शाम भी होने को आ गया था और काम अब तक जीरो बटे पड़ा रहा था। और उसकी इस दशा को बाकी एम्प्लॉय भी नोटिस कर रहे थे। तो उन्होंने ये डिसाइड किया कि राम की मदद की जाए। तब उनकी ट्रिक्स और शॉर्टकट की मदद से कई घंटे जूझने के बाद फाइनली डेटा प्रिपेयर हो जाता है, जिसे वो नेक्स्ट डे बॉस को देने में कामयाब भी हो जाता है। इसी तरह से राम बॉस के द्वारा दिए जाने वाले टास्क को अपने कलीग की मदद से रात भर जूझ कर जैसे तैसे कंप्लीट कर देता गया। लेकिन एक दिन बॉस ने फिर से एक टास्क दिया, जिसमें इस बार सभी एम्प्लॉय को यह टास्क दिया गया था, जिसमें कंपनी के थर्टी फर्स्ट मार्च के फाइनेंशियल को क्लोज करना था।
अब राम ने सोचा कि पहले की तरह इस बार भी मैं अपने कलीग की मदद से इस टास्क को भी कंप्लीट कर लूँगा। लेकिन टास्क तो सभी एम्प्लॉय के पास था, जिस वजह से इस बार उसे अपने कलीग की मदद नहीं मिल पा रही थी। तो बस वो इसी उम्मीद में बैठा था कि कोई कलीग आएगा और उसके डेटा प्रिपरेशन में मदद कर देगा। और बस होना क्या था, थर्टी फर्स्ट मार्च का दिन था और बॉस सभी एम्प्लॉय के डेस्क में जाकर उसके काम का जायज़ा ले रहा था। और एम्प्लॉय ने भी कई दिनों की मेहनत से अपने काम को बखूबी कंप्लीट किया। लेकिन जब राम की बारी आई और बॉस ने उसके काम को चेक किया तो पाया कि राम ने तो सिर्फ फिफ्टी परसेंट काम को ही किया है और वो भी सही तरीके से नहीं किया। अब क्या था, बॉस आग बबूला हो गया क्योंकि फाइनेंशियल क्लोज करना था, लेकिन राम के एंड से तो काम ही कंप्लीट नहीं है। ये देखकर बॉस से जितना हो सका उसने राम को हद से हद तक जलील किया और राम बेचारा मायूस होकर घर वापस आ जाता है। और कुछ देर बाद उसे एक बात समझ में आती है कि हम जब तक दूसरों पर डिपेंड रहेंगे समस्या हमारे इर्द गिर्द ही रहेंगी, और जिस दिन हम सेल्फ डिपेंडेंट बन जाएंगे समस्या को समाधान भी हम खुद ही निकाल लेंगे। उसे ये समझ आ गया था कि उसे अपने कलीग पे डिपेंड नहीं रहना चाहिए और डिपेंड रहना सॉल्यूशन नहीं है, क्योंकि वो भी एक हद तक ही आपकी मदद कर सकते हैं। सॉल्यूशन ये है कि अपने नॉलेज को ग्रो करें। जो मैंने कई रातें जूझ कर कई टास्क को मैंने कलीग की मदद से कंप्लीट किया है, क्यों ना कुछ रातें मैं अपने नॉलेज को ग्रो करने के लिए मैं अपने आप को दूँ। तो बस क्या था, राम ने एक महीने की कड़ी मेहनत से अपने नॉलेज को इतना गेन कर लिया था कि वो अब किसी और एम्प्लॉय की मदद कर सकता था। अब राम सही मायने में राम बन चुका था।
तो दोस्तों यहाँ पे बात आती है नीड की। राम की नीड तो शुरू से ही थी, लेकिन वो इसे मानने को तैयार नहीं था। वो हर दिन यही सोचता कि आज का दिन किसी तरह से निकल जाए, कल का कल देखेंगे। कल फिर वो यही सोचता कि आज का दिन निकल जाए, कल का कल देखेंगे, और उसके लिए कल की सुबह कभी नहीं हुई। तो मेन मकसद मेरा यही था इस स्टोरी को बताना कि सेल्फ डिपेंडेंट बनो दोस्तों, क्योंकि इस तरह की समस्या हो सकता है आप भी जूझ रहे हो, इसलिए अपने नॉलेज को ग्रो करो। तो मैं वापस अपने टॉपिक पे आता हूँ। excel फाइल को उपयोग की दृष्टि से हम तीन तरीके से सेव कर सकते हैं दोस्तों। सबसे पहला है डॉट एक्स एल एस, दूसरा है dot x L S x और तीसरा है dot x L S M. सबसे पहले हम डॉट एक्स एल एस और dot x L S x के बीच के डिफरेंसेस को समझेंगे। जो पहला डिफरेंस है वो है फाइल फॉर्मेट का। यदि आप excel ninety seven two thousand पे काम करते हैं तो आपकी file by default dot X L S पे ही सेव होगी, और अगर आप excel टू थाउजेंड सेवन या फिर इसके लेटर वर्जन पे काम कर रहे हैं तो आपकी file by default dot X L S X पे सेव होगी।
नेक्स्ट जो डिफरेंस है वो है स्टोरेज का। Dot X L S based है बी I F F पे, यानी बाइनरी इंटरचेंज फाइल फॉर्मेट। इसमें इंफॉर्मेशन बाइनरी फॉर्म में सेव होता है और X L S X based है office open X M L format पे, यानी एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज, और इसमें डेटा टेक्स्ट फाइल जो कि जिप और कंप्रेस टेक्नोलॉजी पे सेव होता है। नेक्स्ट जो डिफरेंस है दोस्तों वो है परफॉर्मेंस का। X L S X L S X की तुलना में फास्ट है क्योंकि इसमें डेटा जो है बाइनरी फॉर्म में सेव होता है, और जबकि X L S X X L S की तुलना में धीमा है क्योंकि इसमें कॉम्प्लेक्स फार्मूला की वजह से इसका जो प्रोसेसर है उसकी स्पीड कॉम्प्लेक्स फार्मूला की वजह से स्लो हो जाता है। नेक्स्ट डिफरेंस है readable. Dot X L S Microsoft Excel के सभी वर्जन पे काम करता है, जबकि dot X L S X केवल excel टू थाउजेंड सेवन या फिर उसके लेटर वर्जन पे ही काम करता है। नेक्स्ट है आपका macro hold. Dot X L S macro based spreadsheet file को होल्ड कर सकता है लेकिन उसे रन नहीं कर सकता, जबकि dot X L S X macro को सपोर्ट ही नहीं करता। अब X L S M file X L S और X L S X file से अलग कैसे है? एक्स एल एस और X L S X file में हम फॉर्मूले का इस्तेमाल कर सकते हैं जिसकी सहायता से हम सीट को ऑटोमेट कर सकते हैं, जबकि X L S M file में हम फॉर्मूले के अलावा मैक्रो और वी बी ए का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। V B A means visual basic of application. V B A एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जिसमें हम कोडिंग के द्वारा excel को कमांड देकर सीट को डायनेमिकली ऑटोमेट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आपको आज का वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक शेयर के साथ साथ सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए दोस्तों। मैं आगे भी इसी तरह के नॉलेजेबल वीडियोज़ आप लोग के लिए लाता रहूँगा। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी नए कंटेंट के साथ। तब तक आप खुश रहिए और अपने आसपास के लोगों में भी खुशियाँ बांटें। धन्यवाद।
ਜਿਹੜਾ ਨਸ਼ਾ ਨਸ਼ਾ ਤੇਰੀ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਵੇ ਮੈਨੂੰ, ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਬੜਾ ਨਾ ਉਹ ਲੱਖਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਵੇ ਮੈਨੂੰ। ਜਿਹੜਾ ਨਸ਼ਾ ਨਸ਼ਾ ਤੇਰੀ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਵੇ ਮੈਨੂੰ, ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਬੜਾ ਨਾ ਉਹ ਲੱਖਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਵੇ ਮੈਨੂੰ। ਦਿਲ ਦੇ ਨੇੜੇ ਹੋਵੇਂ ਤੂੰ ਮੇਰੇ, ਦਿਲ ਦੇ ਨੇੜੇ ਹੋਵੇਂ ਤੂੰ ਮੇਰੇ, ਦਿਲ ਬਸ ਚਾਵੇ ਤੈਨੂੰ। ਜਿਹੜਾ ਨਸ਼ਾ ਨਸ਼ਾ ਤੇਰੀ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਵੇ ਮੈਨੂੰ, ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਬੜਾ ਨਾ ਉਹ ਲੱਖਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਵੇ ਮੈਨੂੰ।
ਹੋਰਾਂ ਉੱਤੇ ਗੌਰ ਮੇਰਾ ਕਰਦਾ ਨਾ ਦਿਲ ਨੀ, ਹੈਪੀ ਹੈਪੀ ਹੋ ਜਾ ਜਦੋਂ ਜਾਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਣੀ ਹੈ, ਜਾਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਣੀ। ਜਿੰਨਾ ਪਿਆਰ ਪਿਆਰ ਤੇਰੇ ਸ਼ੱਕਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਵੇ ਮੈਨੂੰ, ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਬੜਾ ਨਾ ਉਹ ਲੱਖਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਵੇ ਮੈਨੂੰ। ਜਿਹੜਾ ਨਸ਼ਾ ਨਸ਼ਾ ਤੇਰੀ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਵੇ ਮੈਨੂੰ, ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਬੜਾ ਨਾ ਉਹ ਲੱਖਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਵੇ ਮੈਨੂੰ।
ਤੇਰੇ ਬਿਨਾ ਫੀਲ ਬੜਾ ਕਰੀਏ ਅਲੋਨ ਨੀ, ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਤੈਨੂੰ ਨਿਤ ਆਈਏ ਤੇਰੇ ਜ਼ੋਨ ਨੀ। ਹਾਲੀਵੁੱਡ ਵਿੱਚ ਤੇਰੇ ਚਰਚੇ ਨੇ ਲਾਊਡ ਨੀ, ਅਮਰ ਬੱਲੇ ਤੇ ਤੂੰ ਵੀ ਕਰੇਂਗੀ ਪ੍ਰਾਊਡ ਨੀ, ਕਰੇਂਗੀ ਪ੍ਰਾਊਡ ਨੀ।
ਜਿੰਨਾ ਸਕੂਨ ਸਕੂਨ ਤੇਰੀ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਵੇ ਮੈਨੂੰ, ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਬੜਾ ਨਾ ਉਹ ਲੱਖਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਵੇ ਮੈਨੂੰ। ਜਿਹੜਾ ਨਸ਼ਾ ਨਸ਼ਾ ਤੇਰੀ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਵੇ ਮੈਨੂੰ, ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਬੜਾ ਨਾ ਉਹ ਲੱਖਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਵੇ ਮੈਨੂੰ। ਜਿਹੜਾ ਨਸ਼ਾ ਨਸ਼ਾ ਤੇਰੀ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਵੇ ਮੈਨੂੰ, ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਬੜਾ ਨਾ ਉਹ ਲੱਖਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਆਵੇ ਮੈਨੂੰ।
ना।